ओम नमो नारायण, राधे राधे। अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधु, वीडियो को पूरी सुने। सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय विष्णु भगवान, जय शिवा शंकर भोलेनाथ ज़रूर लिखे। नारद जी कहते हैं, हम एक ब्राह्मण और छिपकली का इतिहास कहते हैं। प्राचीन काल में हिमांग नाम वाला एक राजा एक इक्ष्वाकु वंश में हुआ। वह ब्राह्मण का बड़ा भक्त, किसी की निंदा न करने वाला, शत्रुओं पर विजय अपने वाला और जितने भी था उसने इतने यज्ञ किया कि कुषाणों से पृथ्वी पर कुश ही कुश दिखाई देने लगी। उसने गोभूमि स्वर्ग का दान देकर अनेक ब्राह्मण को प्रश्न किया। कोई ऐसा दान नहीं था जो उसने ना किया हो, परंतु उसने कभी बेसंक पास में झलडन नहीं किया। वह कहता था कि अलग व्यवस्था है। अतः वह राजा लूल लंगड़े अंधे और जीवी कहीं ब्राह्मण की सेवा किया करता था, किंतु वेद पाठ ज्ञानी और ब्रह्म विष्णु की पूजा नहीं किया करता था। वह कहता था कि विख्यात ब्राह्मण की सेवा तो सब करते हैं, अनाथ अनपढ़ लंगड़े और दरिद्रियों की अर्शी भूखे प्यास दोपहर के समय मार्ग मिथ के दुर्गति है और यही दया के पात्र हैं। इस दोष के कारण तीन जन्म तक उसको जातक की योन मिली, फिर एक जन्म में गीत बना, फिर सांप जन्म तक कुत्ते की यानी मिली, फिर एक राजा के महल में छिपकली की यानी में उत्पन्न हुआ। इस प्रकार उसे राजा को मिथिलापुरी के राजा श्रुति कीर्ति के घर में छिपकली बनकर द्वारा की चौखट पर कीड़ों को भक्षण करते हुए स्टार से वर्ष बीत गए। एक समय सुखदेव हुए मिथिलापति के घर आए। आर्षि को देख राजा ने खड़े होकर उनका बड़ा आधार सत्कार किया, मधुकर आदि करके उनका पूजन किया और उनके चरण धोकर अपने माथे पर उसे चल को चिढ़ा। देवयोग से उज्ज्वल की एक बूंद पड़ने ही उसको अनेक योनियों की जन्म का ज्ञान हो गया और है है कर खाने लगा। है ब्राह्मण देवता, मेरी रक्षा करो, मेरे रक्षा करो। छिपकली के ऐसे वचन सुनकर ब्राह्मण को बड़ा आश्चर्य हुआ करता है। तू अपना मैं अभी तेरा उधर करूंगा। आर्षि के ऐसा वचन सुनकर वह छिपकली खाने लगी है। ब्राह्मण, मैं एक शिवा को कल में उत्पन्न हुआ। मैं वेद शास्त्रों का ज्ञात था। मैंने निकौन गोदाम और ये बहुत से केन तालाब बावड़ी बनवाई, अनेक गोदान किया और धर्मपूर्वक राज्य भी किया, तो भी मुझे स्वर्ग ना मिला। तीन जन्म तक चटक और एक जन्म में गिद्ध सात जनों तक कुत्ते की यानी मैं रहा और अब इस छिपकली यानी मैं हूँ। यह राजा आपका चंद्रोदा चीढ़ रहा था तो उसकी एक बूंद मुझ में पर गिर गई, जिससे मुझे पूर्वजनों का वृतांत स्मरण हुआ और मेरे निकौन पाप नष्ट हो गए। मुझको अट्ठाईस जन्म तक छिपकली। अब आप कृपा करके कहानी मेरी दशा कैसे हुई?
तब आर्षि ने अपने ज्ञान चक्षु द्वारा सब कुछ जान लिया और खाने लगे। मैं तुम्हारी बुरी यानी का करण जानता हूँ। तुम ध्यान देकर सुनो। तुमने भगवान के प्यार माँ बाशा मांस में कभी झलडन नहीं किया। तुमने जल्द सुरागजन यह समझ लिया कि यह तो बिना मूल्य ही मिलता है। धूप भी मार्ग के प्यास ब्राह्मण को जलडन नहीं किया। महात्माओं की अवज्ञा श्लोक और परलोक दोनों में दुखदाई है। सज्जनों की पूजा ही धर्म अर्थ कम और मोक्ष देने वाली है। इस प्रकार बहुत से कर्तव्य कर्तव्य को नहीं देखते। जैसे माँ आदमियों की शांति से कुछ फल नहीं मिलता, वैसे ही तीर्थ और मूर्तियां से भी तत्काल कुछ फल नहीं मिलता, परंतु महात्मा को दर्शन मंत्र से ही पवित्र कर देती हैं। तुमने ना तो जलदान दिया, न साधुओं की सेवा की, इसी कारण तेरी यह दुर्गति हुई। अब मैंने जो बिसाऊ में पुण्य किया है वह तेरे को दूंगा। उसके फल से तेरी शांति होगी। इससे तेरे भूत भविष्य वर्तमान तीनों कालों के कर्म संस्कार दूर हो जाएगी। यह का आर्षि ने जल स्पर्श कर एक दिन के हिसाब स्नान का फल उसको दे दिया। जल के चित्त लगता ही वह सब पापों से मुक्त होकर दिव्यारूप हो छिपकली का रूप त्याग कर आर्षि के आगे हाथ जोड़ परिक्रमा करके नमस्कार कर आज्ञा लेकर स्वर्ग को चला गया और था हजार वर्षों तक सुंदर भोगों को वंश में ही महाप्रभावशाली पृथ्वी का राज्य करने लगा। बोलो विष्णु भगवान की जय।